Hello friends, welcome to Shashi vlogs. Friends, आज का क्लास बहुत ही बेहतरीन और झमाझम तरीके से होने वाला है, क्योंकि आज के इस क्लास में हम लोग पूरा यातायात संकेत, सूचक, सड़क चिन्ह देखने वाले हैं। जो यातायात संकेत क्या है, यह कितने प्रकार के है और जितना भी यातायात संकेत का जो फिगर वगैरह है, सारा आज के एक ही ये क्लास में पूरा कंप्लीट हो जाएगा। ओके, तो आप लोगों को और ये क्लास कहाँ कहाँ काम आएगा, तो कोई भी जहाँ पे ये यातायात संकेत संबंधित जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं या रिटर्न एग्जाम हो या इंटरव्यू हो, कहीं भी सारे जगह ये क्लास यूज होंगे और यूज नहीं, बेहतरीन वहाँ पे आपको जब ये पूरा क्लास देख लीजिएगा ना, तो उसके बाद आप अपने आप को ऐसा फील कीजिएगा कि यातायात संकेत कुछ है ही नहीं। ओके, लोग झूठ मूठ के इसको हवा बनाए हुए हैं, क्या हवा बनाए हुए हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। देख रहे हैं यातायात संकेत सारा जो आज के क्लास में हम बताए ना, इसके टाइप्स देखेंगे। और ये यूट्यूब के इतिहास में फर्स्ट टाइम ऐसे होने वाला है, क्योंकि क्या है कि यातायात संकेत के नाम पे लोग को डराया जा, जाता है जी ये नहीं होगा, ये सिलेबस छोड़ दो, तो ऐसा नहीं है। ये क्लास देखने के बाद एक ही जुगाड़ू ट्रिक है और वो जुगाड़ू ट्रिक देख लीजिएगा ना, तो यातायात संकेत पूरा द एंड कर दीजिएगा उसका। ओके, तो चलिए देखते हैं क्या है। तो सबसे पहले हम लोगों को जान लेना चाहिए कि यातायात संकेत, सूचक और सड़क चिन्ह क्या है। ओके, तो देखते हैं। सबसे पहले यातायात संकेत, सूचक तथा सड़क पर बने चिन्ह चालकों को सुरक्षित वाह-, वाहन चलाने, यातायात को नियमित करने, चालक को आगे आने वाले खतरों से सावधान करने व मार्ग में उपलब्ध सुविधाओं के बारे में मार्गदर्शन प्रदान करने के लिए बनाए गए हैं। मतलब यातायात संकेत है ना, वो जो स-, और ये क्या है, चालक को सुरक्षित वाहन चलाने के लिए, यातायात नियम, यातायात नियम करने के लिए, मतलब यातायात के बहुत ऐसे नियम हैं जो आपको पालन करना है, नहीं तो ये नहीं ना कि आप रोड पे अपना मन से गाड़ी नहीं चला सकते हैं, उसके लिए एक नियम बनाया गया है जिसको हम लोग यातायात नियम बोलते हैं। ओके, तो यही यातायात संकेत के माध्यम से ही उसको पाल-, पालन कराया जाता है। ओके, उसके बाद चालकों को आगे आने वाले खतरों से सावधान करने व मार्ग में संबंधित सुविधाओं के बारे में स्पष्ट, यानी कि मान लीजिए गाड़ी चला रहा है कोई, तो कोई गाड़ी चला रहा है, हो सकता है आगे टू वे के जगह वन वे रास्ता है, वन वे पे क्या काम चल रहा हो, तो वर्क इन प्रोसेस लग के लगा के बोर्ड लगा रहता है ना, तो वो आपको सूचना दे रहा है, आपको पहले ही संकेत कर रहा है कि आगे सिंगल रास्ता है, मतलब गाड़ी धीरे कर ले और सिंगल रास्ते से जाना है। उसके बाद मा-, देखिए मार्ग में उपलब्ध सुविधाओं के बारे में स्पष्ट मार्गदर्शन प्रदान, प्रदान करने के लिए, यानी कि ये भी बताएगा कि आगे हॉस्पिटल है, आगे रेस्टोरेंट है, आगे कुछ है, तो ये सब देखेंगे कौन-कौन से टाइप्स में आते हैं। बस थोड़ा सब्र का मजा लीजिए। ओके, तो देखते हैं उसके बाद देखिए, यातायात के संग यातायात के संकेत सड़क के नियमों का स्पष्ट व सटीक अर्थ बेहद सरल तरीके से तस्वीर के माध्यम से बतलाते हैं। इसलिए प्रत्येक वाहन चालक को सड़क व राजमार्ग पर पाए जाने वाले यातायात संकेत को पूरा ज्ञान होना चाहिए और इसे उनका पालन करना अति आवश्यक है। या देखिए, पहले कोई भी अगर मान लीजिए आपके पास कार है, भले आप एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, लेकिन आप उससे पहले सॉफ्ट इंजीनियर सॉफ्टवेयर इंजीनियर से पहले क्या है, आप एक क्या है, ड्राइवर है। क्यों? क्योंकि आप ऑफिस जा रहे हैं, घर मान लीजिए यहाँ आपका घर है, यहाँ पे ऑफिस है, मान लीजिए दस किलोमीटर दूर ऑफिस है आपका, तो दस किलोमीटर आप ड्राइव करके गाड़ी जाते हैं तो एज ए ड्राइवर कहलाएंगे ना। तो यातायात संकेत मतलब हर एक वो नागरिक का मतलब जान लेना आवश्यक है जो गाड़ी चलाता है या चलाने वाला है। ओके, अगर यातायात संकेत ही नहीं जानिएगा तो आपको कैसे पता चलेगा कि यातायात नियम कैसे पालन करना है, यह संकेत क्या दर्शाता है। इसलिए यह वीडियो उन लोगों के लिए भी आवश्यक है जो केवल यातायात संकेत मतलब ड्राइविंग ड्राइवर है और वो अपना जीवन में ड्राइविंग करते हैं, तो उनके लिए लिए भी ये क्लास अति आवश्यक है। यातायात संकेत जान लेना अति आवश्यक है। चलिए तो संकेत देखते हैं। यातायात संकेत भारतीय रोड कांग्रेस जो आई आर सी द्वारा प्रका, प्रकाशित किए गए थे। किसके द्वारा? देखिए ये क्वेश्चन भी पूछा जाएगा या तो इंटरव्यू में या ऑब्जेक्टिव टाइप में के भी क्वेश्चन में, क्या कि बताइए जो, जो यातायात संकेत है वो किसके द्वारा प्रकाशित किया गया? तो भारतीय रोड कांग्रेस द्वारा जो ये ए, मतलब प्रकाशित किया गया था। और आप लोगों को हम बता दें कि बहुत सारे ऐसे जैसे ये यातायात संकेत आ गया, यह नियम पालन करना ही है, तो यह किस धारा में है? तो मोटर यान अधिनियम 1988 जो 1988 में आया था उसमें धारा दो, क्या जो धारा दो है उसके सॉरी धारा दो के जो देखिए ये धारा दो है, धारा दो के 45 में ये कहा गया है कि आपको जितने भी यातायात संकेत है उसको पालन करना अनिवार्य है, यानी कि पालन करना जरूरी है। ओके, तो याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछ देगा कि बताइए यातायात संकेत पालन करना अनिवार्य किस धारा के अंतर्गत आता है, तो किस धारा के, धारा दो पैंतालीस के अंतर्गत। ओके, उसके बाद देखिए इनका देश भर में समान रूप से पालन किया जाता है। भैया ये बताइए आप हमें कि ये मान लीजिए एक स्टेट यूपी है, एक राजस्थान है, एक मध्य प्रदेश है, एक बिहार है और एक पश्चिम बंगाल है, तो सभी स्टेट का अलग अलग यातायात संकेत रहेगा क्या? क्या ड्राइवर अपना यूपी वाले राजस्थान में नहीं जाते हैं, राजस्थान वाले दिल्ली नहीं जाते हैं? तो इसलिए पूरा होल इंडिया पे क्या है, एक समान यातायात संकेत है और ये बोले तो सभी जगह वर्ल्ड लेवल पे एक ही है, क्योंकि वर्ल्ड में भी ड्राइविंग करते हैं ना लोग, तो मतलब वर्ल्ड से ही लेके यहाँ बनाया गया है। ओके, तो क्या है कि जो यातायात संकेत है इसका पूरा देश भर में पालन करना अनिवार्य है, यानी कि जरूरी है। इन इनका अर्थ तुरंत स्पष्ट करने के लिए प्रत्येक संकेत को एक विशिष्ट आकार एवं रंग इस प्रकार दिया गया है कि चालक दूर से ही बिना पढ़े ही मात्र देखकर ही इनका अर्थ समझ जाए। देखिए, बहुत सारे जो चालक होते हैं जो पढ़े लिखे होते हैं, लेकिन बहुत सारे चालक हैं जो कि कारणवश से फैमिली बैकअप के या कोई भी कारण से वो पढ़े लिखे नहीं होते। तो इसका डिजाइन इस तरह किया गया है, जैसे देखिए ये इसका डिजाइन स्टॉप, ये देख कर ऐसे ही मतलब कोई भी बच्चा भी बोल देगा कि जे अगर एक बार उसे बता दीजिएगा ना जे ये स्टॉप का है, तो कहीं देखेगा तो बोलेगा कि ये स्टॉप का चिन्ह है। तो इस तरह से डिजाइन किया गया है ना कि कोई बच्चा भी बता देगा कि आगे मतलब क्या क्या संकेत दे रहा है। ओके, जो अब अब उसके बाद इंपॉर्टेंट मुद्दा वाली बात आ गया। उसके बाद है जो यातायात संकेत है, जिसको हम लोग सड़क संकेत के नाम से भी जानते हैं, ये कितने तरह के होते हैं तो देखते हैं। जो सड़क संकेत है कितने तरह के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? तो नंबर वन बोलता है क्या, अनिवा, अनिवा, नंबर वन क्या है, अनिवार्य अथवा आदेशक संकेत। नंबर टू क्या है, चेतावनी परक संकेत। नंबर थ्री क्या है, नंबर थ्री क्या है, सूचना परक संकेत। ओके, तो ये तीनों चीज है। नंबर वन क्या है, अनिवार्य अथवा आदेशक संकेत। नंबर टू चेतावनी परक संकेत, और नंबर तीन सूचना सूचना पर, परक संकेत। ओके, तो ये तीनों क्या है, तो इसके बारे में अब हम डिटेल में देखेंगे। यहीं से अपना जो मेन क्लास है वो स्टार्ट हो रहा है। ओके, ये तो बेसिक बेसिक चीज था। ओके, जो यातायात संकेत क्या है और यह मतलब इसके बारे में हिस्ट्री था, पीछे का हिस्ट्री था। अब अपना इंपॉर्टेंट है जो टाइप्स है, तो टाइप्स वन में हम लोग देखते हैं क्या है टाइप्स। देखिए टाइप्स वन क्या है, अनिवार्य अथवा आदेशक संकेत। तो इसका परिभाषित करते हैं हम लोग पहले, उसके बाद एक एक फिगर देखेंगे। टेंशन लेने की कौन जरूरत नहीं है, मतलब बताए ना, ये क्लास के बाद आपको यातायात संकेत के लिए कहीं इधर उधर मुंह मारना नहीं पड़ेगा। ओके, तो देखते हैं क्या है। इस वर्ग के संकेत अनिवार्य होते हैं। अनिवार्य मतलब आपको वो काम करना ही पड़ेगा, मतलब अनिवार्य कहने का मतलब ये होता है, मतलब मना नहीं कर सकते हैं। ये मतलब होता है ना, एक आदमी कोई बोल दिया जी ये काम करो तो करना ही है, नहीं नहीं मतलब आप नहीं नहीं कर सकते हैं। ओके, तो यह अनिवार्य, यह संकेत क्या है, अनिवार्य होते हैं, यानी इनका इनका हर समय पालन किया जाना अनिवार्य है। यानी कि अनिवार्य कोई जैसे आगे गड्ढा है, आगे आपको नहीं जाना है, आगे स्टॉप का चिन्ह लगा दिया तो आपको आगे नहीं जाना है, मतलब नहीं जाना है तो नहीं जाना है, जाइएगा तो फिर क्या होगा समझ रहे हैं, तो इसलिए वहां पे अनिवार्य संकेत आ जाएगा। ओके, स्टॉप संकेत जो ये है एवं गिव वे संकेत को छोड़कर सभी आ, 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 सभी अनिवार्य संकेत आकार में गोल आकार के होते हैं। तो ये क्या बोल गया, देखिए एक ये स्टॉप संकेत है और एक ये गिव वे संकेत है। ये स्टॉप संकेत है और ये गिव वे संकेत है। देखिए ये स्टॉप संकेत है और ये गिव वे संकेत है। ये दोनों को छोड़ के बाद बाकी जितना भी जो संकेत होगा ना ये गोल आकार में होगा। कैसे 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 तो देखते हैं। देखिए ये इस आकार में जो गोल आकार में दिख रहा है, गोल आकार में जितना, उसके बाद बाकी बताए ना जितना भी अनिवार्य संकेत है सब ये देखिए गोल आकार में है ना, गोल आकार में है, गोल आकार में है, सारा गोल आकार में है। देखिए है ना, सारा गोल आकार में। वही चेतावनी परक संकेत देखिए ये सब देखेंगे ये त्रिभुज आकार में होते हैं। वही सूचनात्मक परक संकेत है वो किस आकार में होते हैं, तो देखिए चतुर्भुज आकार में होते हैं। तो सब देखेंगे, कलर भी इंपॉर्टेंट है। देखिए ये सब रेड रेड पट्टी के कलर में ये सब ब्लैक बनाया जाता है। ओके, और ये स्पेशल ये कलर है। तो देखते हैं ये जो स्टॉप संकेत है और गिव वे संकेत को छोड़ के बाद बाकी संकेत क्या है, गोल आकार में और उसके अंदर क्या ये ब्लैक कलर से लिखा रहता है। ओके, तो देखते हैं स्टॉप संकेत और गिव वे संकेत क्या है। तो स्टॉप संकेत, यह संकेत का अर्थ है कि आप रुके, देखे वह सु, जब सुरक्षित हो तो आगे बढ़े। यानी कि पहले आपको स्टॉप संकेत का संकेत का अर्थ है कि आप रुके और आगे देखे, आगे पूरा रास्ता क्लियर है तब आप रुके, मतलब उसके बारे में जाने कि ये स्टॉप संकेत यहाँ पर क्यों लगाया गया है। ओके, अगर रास्ता क्लियर है तब निकले, नहीं तो रुके और वहां से अगर आगे रास्ता क्लियर नहीं है तो वापस आ जाए। ओके, दूसरे मार्ग मतलब प्रदान करे। ओके, यह संकेत उन मार्गों पर प्रयुक्त होता है जहां ट्रैफिक का मुख्य सड़क अथवा चौराहे पर प्रवेश करने से पूर्व रुकना अनिवार्य होता है। यानी कि मान लीजिए ट्रैफिक है, चौराहा है, तो चौराहा पे ऐसे स्टॉप लाइन दिखेगा जहां पे आपको मान लीजिए आगे जेब्रा क्रॉसिंग है, तो जेब्रा क्रॉसिंग पे आपको स्टॉप लाइन लिख, मतलब ये ऐसा स्टॉप लाइन दिखा मिल जाएगा। या ये ये बोलता है कि आप रुके वहां पे और देखें कि जे जेब्रा क्रॉसिंग से कोई जो पैदल यात्री है वो तो नहीं क्रॉस कर रहे हैं, अगर नहीं क्रॉस कर रहे हैं तब आप आगे बढ़े। ओके, उसके बाद देखिए सेकेंड क्या है, तो सेकेंड क्या है, गिव वे, गिव वे संकेत। क्या गिव वे संकेत, ये क्या है, यह संकेत का अर्थ है आप ऐसे वाहन को रास्ता दें जिन्हें मार्ग का अधिकार यानी कि राइट ऑफ वे हो। क्या मार्ग का अधिकार, राइट ऑफ वे हो। ओके, उसके बाद मतलब गिव वे मतलब जैसे एम्बुलेंस हो गया या कुछ हो गया, कोई ऐसा गाड़ी स्पेशल रोड बनाया जाता है जहां पे स्पेशल गाड़ी चलता है। जैसे सिटी बस होता है, सिटी बस के लिए आप लोग देखे होंगे कि जो कहीं कहीं पे ये रहता है कि उनका एक स्पेशल ही रोड रहता है अलग से, तो उसके लिए जैसे दिल्ली में जाम में लग जाते हैं तो सबके पास तो पर्सनल बाइक नहीं हो सकता है, तो जाम से बचने के लिए मान लीजिए दोनों साइड से प्राइवेट व्हीकल आ जा रहा है और बीच में क्या करेगा, स्पेशल बस के लिए क्या करेगा, एक रास्ता दे दिया जाता है जो सिटी बस वगैरह चलता है, तो उसके लिए रास्ता दे दिया जाता है। तो वैसे मतलब रास्ते को मतलब उस मार्ग पे मान लीजिए कभी कभी होता है इमरजेंसी में एंबुलेंस दे देते हैं या कुछ भी दे देते हैं या प्राइवेट वाहन भी घुसा देते हैं, तो उस मार्ग पे जैसे जो वाहन का अलाव है वही वाहन जा सकता है। या कहीं कहीं पे ऐसा रहता है कि कोई कोई वाहन को आपको रास्ता देना अति आवश्यक होता है, जैसे एंबुलेंस हो गया, तो जो इमरजेंसी वाहन है कह सकते हैं। ओके, तो वही उसको हम लोग गिव वे संकेत बोलते हैं। उसके बाद देखिए क्या है, नो एंट्री संकेत। नो एंट्री संकेत क्या है? ये ये इस तरह देखिए, पूरा जो गोलाकार में रहेगा वो रेड रहेगा, बीच वाला जो पट्टी रहता है वो व्हाइट रहता है। ओके, इसको हम लोग क्या कहते हैं? नो एंट्री संकेत। यह चिन्ह उन स्थानों पर लगाया जाता है जहां सभी प्रकार के वाहन का प्रवेश निषिद्ध है, यानी कि वहां पर कोई भी वाहन जा नहीं सकता है, जा आ नहीं सकता है। ओके, उसके बाद देखिए नेक्स्ट संकेत क्या बोल रहा है, देखिए आगे जाना वर्जित, यानी कि यानी नो एंट्री संकेत। क्या? नो एंट्री संकेत। तो क्या है ये देखिए, यह संकेत उन जगह पर लगा होता है जहां वाहन का प्रवेश सीधे आगे जाना निषिद्ध है। यानी कि देखिए सीधे का यानी कि ये तो गोलाकार में, यानी कि ये कौन सा संकेत है? गोलाकार में है, तो क्या है? अनिवार्य अथवा आदेशक संकेत है। लेकिन यहाँ पे गोलाकार में है, अनिवार्य दे रहा है, आपको आगे नहीं जाना है, लेकिन देखिए ये जो ब्लैक वाला है ये सीधा जा रहा है, इसको क्रॉस कर दिया, यानी कि आगे जाना मना है। ओके, प्रवेश सीधे आगे जाना निषिद्ध है, यानी कि आगे आप नहीं जा सकते हैं। उसके बाद देखिए वन वे संकेत, तो ये क्या है और ये तो देखते हैं जो अगला संकेत है अपना वो है वन वे संकेत। तो इसके बारे में हम आप लोगों को बता दें कि एक अपना जुगाड़ू ट्रिक है। तो जुगाड़ू ट्रिक क्या है और ये सस्ती जुगाड़ है, तो यही जुगाड़ू ट्रिक पे हम लोग क्या करने वाले हैं, तो जो पूरा यातायात संकेत है इसे पे याद करने वाले हैं। तो ये ये ट्रिक क्या है, तो देखिए जैसे सामने आप ये मान लीजिए एग्जाम दे रहे हैं और वो भी कंप्यूटर के सामने सीबीटी टेस्ट है। ओके, तो क्या होगा कि आपके जिस साइड यानी कि इस साइड आपको क्या होगा कि दाहिना हाथ होगा और इस साइड क्या होगा, बायां हाथ होगा। ओके, तो आपको क्या करना है कि इधर दाहिने वाले जो है उसको दाहिना मान लेना है और इधर बायां मान लेना है। ओके, तो सेम यहाँ पे जैसे ये देखिए इस वाला इस, इस साइड से आ रहा है यानी कि दाहिना ओर है, और ये जो एरो इस सीधा जा रहा है तो ये बायां साइड हो गया। और इसी पूरा जो यातायात संकेत है तीनों टाइप के, वो तीनों टाइप का संकेत हम लोग देखने वाले हैं। ओके, तो देखिए यहाँ पे क्या किया है कि ये क्रॉस का बायां वाले को किया है, यानी कि देखो इसको जो दाहिना वाला है इसमें क्या हो जाएगा, द इधर हो जाएगा, ब इधर हो जाएगा, यानी कि दाहिना इधर हो जाएगा, बायां इधर हो जाएगा। तो जो जो क्रॉस किया है वो क्रॉस किसको किया है, तो बायां वाला को किया है, यानी कि बायां वाला लाइन क्या है, बंद है, और वही दाहिना वाला चालू है। ओके, लेकिन यहाँ पे हम लोग लोगों को सिंपल ये आगे आगे बताया जाएगा, संकेत देगा कि बायां रास्ता बंद है और दाहिना चालू है। और यहाँ पे हम लोगों को ये मतलब परिभाषित कर रहा है वन वे संकेत का कि एक दिशा में यातायात प्रतिबंध है, यानी कि बायां तरफ जो इधर बॉल डबल ट्रिक है ना, ये जुगाड़ू ट्रिक है, इसको हमेशा याद रखिएगा। इसी ट्रिक पे हम क्या करने वाला है, पूरा यातायात संकेत खत्म करने वाले हैं। ओके, तो देखिए ये वन वे मतलब वन वे का परिभाषा, वन वे संकेत का परिभाषा, यह दिशा में यातायात प्रतिबंध प्रतिबंधित है, मतलब एक दिशा में, एक दिशा में मतलब एक बायां साइड है ना जो कटा है, यानी कि यातायात दिशा, यातायात का जो है वो प्रतिबंधित क्षेत्र है। ओके, यह संकेत दर्शाता है कि ट्रैफिक को आगे जाना माना है, बिल्कुल सही है वन वे में। लेकिन देखिए वन वे संकेत ये ये तो हो गया किस वाला, ये हो गया आपको बायां वाला यानी कि लेफ्ट वाला। और यहाँ देखिए ये किसको काटा है, दायां वाला। द और ब वाला ये ट्रिक याद है ना, एकदम जुगाड़ू तरीके ट्रिक है। और ये ट्रिक जानने के बाद हम पता है आप रोड पे जाके नाचिएगा, जरूर नाचिएगा। ओके, तो यहाँ देखिए क्या है कि ये दाहिना वाला जो एरो है ब्लैक वाला, इसको कट कर रहा है, कट कर रहा है कि ना, तो जो कट किसको कर रहा है, तो इसको दाहिने वाले को। तो इसलिए इसमें क्या होगा कि दाहिने तरफ का जो रास्ता है वो प्रतिबंधित है, और इसमें क्या हो, फिगर वन में जो बाएं बायां तरफ के रास्ता प्रतिबंध है और फिगर टू में दाहिने तरफ के। ओके, तो देखते हैं एक दिशा में यातायात प्रतिबंध है, यह संकेत दर्शाता है कि सामने की दिशा से वाहन को आना मना है, यानी कि किस दिशा से, बायां के, बाएं के तरफ से जो है वो रास्ता बंद है। उसके बाद देखिए यहाँ दोनों दिशा में आव, आवागमन निषिद्ध संकेत, यानी कि दोनों दिशा का जो आने जाने का रास्ता है वो बंद है। यानी कि देखिए एरो दोनों को, ये ब द ट्रिक है ना, याद है ना ब द वाला ट्रिक, तो यही ट्रिक पे हम लोग देखिए ये दाएं वाले एरो को भी काट रहा है, काट रहा है ना, और बाएं वाले के, मतलब दोनों दिशा का रास्ता बंद है। ओके, उसके बाद हम लोग देखिए ये क्रॉस करने का मतलब क्या है, क्रॉस करने का मतलब है कि आगे रास्ता वर्जित है, मतलब आगे आपको जाना नहीं है। तो सभी जगह अनिवार्य अथवा आदेशक संकेत में देख रहे हैं, सभी जगह क्रॉस किया हुआ है अधिकतर फिगर में। और उसके बाद यहाँ पे आपको संकेत दे रहा है जिसमें अनिवार्य बायां मोड़, जैसे ये है ना, और ये भी देखेंगे अनिवार्य बायां मोड़ मतलब आपको बायां ही मुड़ना है, दायां नहीं मुड़ना है। ओके, तो देखते हैं फिगर बाय फिगर देखते चले जाते हैं, टाइम नहीं लगेगा। ओके, तो देखते हैं, देखिए यहाँ पर देखिए मोटरसाइकिल यानी कि दो पहिया भी दे दिया है और चार पहिया यानी कि कार भी दे दिया है, और इसको क्या किया है, क्रॉस कर दिया है। क्रॉस करने का मतलब हम लोग क्या समझे, क्रॉस करने का मतलब यहाँ पे सभी वाहन निषिद्ध है। यानी कि मान लीजिए आप बोलिएगा सर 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 एक मिनट बताइए कि यहाँ ट्रक तो जा सकता है। अरे भैया एक बात बताओ, जब छोटा वाहन जा ही नहीं सकता तो ट्रक कहाँ से जाएगा, इसलिए यहाँ पे ऐसा संकेत दे दिया दे देना तो आप समझ लीजिएगा कि सभी वाहन निषिद्ध। मान लीजिए कि रिटर्न एग्जाम में ऑब्जेक्टिव टाइप में क्वेश्चन ये फिगर दे देगा, उसके बाद चार गो ऑप्शन दे देगा, ऑप्शन ए में ये बोल देगा, बी में ये बोल देगा और सी में ये और डी इनमें से कोई नहीं, तो क्या होगा, सभी वाहन निषिद्ध यानी कि ए हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा, ए सही, इसी तरह। उसके बाद इंटरव्यू में कैसे पूछा जाएगा, तो आपको फिगर दे देगा और बोलेगा जो ये बताइए जो ये जो चित्र है ये क्या दर्शा रहा है, तो आप बताइएगा जो ऐसा अगर फिगर दिख जाएगा तो क्या कहिएगा, सभी वाहन निषिद्ध। उसके बाद देखिए ट्रक का सिंबल देखिए और अनिवार्य है, मतलब कि आपको ये काम करना ही है, बार बार हम इस पे जा रहे हैं, अनिवार्य अथवा आदेशक मतलब आदेश दे रहा है ये आपको काम करना ही है। उसके बाद ट्रक का देखिए गोल आकार में ट्रक का फिगर देखिए और इसको क्रॉस कर दिया, यानी कि ट्रक निषिद्ध, यानी कि ट्रक जाना मना है। उसके बाद देखिए ये देखिए यहाँ पे क्या है, ठेला मैन वाला ठेला चला रहा है और बैलगाड़ी वाला है, तो यहाँ पे और इसको क्या किया है, देखिए क्रॉस कर दिया है, क्या क्रॉस कर दिया, यानी कि बैलगाड़ी व ठेला निषिद्ध, यानी कि यहाँ पे आप ना ही बैलगाड़ी ले जा सकते हैं और ना ही ठेला ले जा सकते हैं। जैसे देखिए बड़ा बड़ा जो एनएच रहता है, तो एनएच में ये रहता है कि आप वहाँ पे ना तो बैलगाड़ी ले जा सकते हैं और ना ही ठेला गाड़ी, क्योंकि वो एनएच में हाई एक स्पीड लिमिट रहता है जिसमें 40 50 60 स्पीड लिमिट रहता है, उस स्पीड में गाड़ी चलता है, तो क्या बैलगाड़ी है वो चल पाएगा क्या, तो इसलिए वहाँ पे इस तरह के बोर्ड लगा दिए जाते हैं। ओके, उसके बाद देखिए, और उसके बाद देखिए केवल बैलगाड़ी दे के अगर करेगा ना, तो मान लीजिएगा कि पशु वाला गाड़ी है वो आप बैलगाड़ी है वो आप नहीं ले जा सकते, इसलिए बैलगाड़ी देखिए बैलगाड़ी का निशान दे के और क्या किया, क्रॉस कर दिया। तो यहाँ पे क्या इसका मतलब समझिएगा कि काटा हुआ, यानी कि बैलगाड़ी जाना मना है। उसके बाद टांगा निषेध, यानी टांगा गाड़ी, टमटम जिसको बोलते हैं, जानते हैं ना, जो शोले मूवी में तो देखे हैं बसंती, तो वही मतलब टमटम आगे जाना मना है। ओके, उसके बाद देखिए ठेला निषेध, यानी कि यहाँ पे केवल ठेला नहीं जा सकता है, यानी कि पहले तो देखिए ऐसा फिगर रहेगा, देख रहे हैं ना कैसे फंसाएगा आपको, ऐसा फिगर रहेगा जिसमें दोनों रहेगा, तो यानी कि दोनों चीज मतलब जाना मना है, दोनों चीज का, यानी कि जो ठेला है ठेला गाड़ी का भी और बैलगाड़ी और टांगा गाड़ी का भी। और यहाँ पे ऐसे जो बैलगाड़ी का केवल देखिए ये दो सिंह वाला है ना, और यहाँ पे बैलगाड़ी का फिगर ऐसा दिख रहा है, वही टांगा गाड़ी में देखिए थोड़ा ये उच्च दिख रहा है, तो टांगा निषेध इस तरह रहेगा और बैलगाड़ी निषेध मतलब बैलगाड़ी जाना मना है इस तरह का फिगर रहेगा और ठेला वाला इस तरह रहेगा। ओके, उसके बाद देखिए साइकिल, यानी कि साइकिल का फिगर देके और क्रॉस कर दिया, वो भी गोल आकार में, यानी कि आदेशक अथवा अभी क्या पढ़ रहे हैं, आदे अनिवार्य अथवा आदेशक संकेत, यानी कि आपको आदेश दे रहा है कि आप साइकिल नहीं, यानी कि साइकिल मना रास्ता है आगे ले जाने। उसके बाद देखिए पैदल यात्री निषेध, यानी कि आदमी को देख और क्रॉस कर दिया, यानी कि पैदल जो लोग हैं वो ये मार्ग से नहीं गुजर सकते हैं। ओके, बहुत सारा ऐसा मार्ग है जहाँ पे बोला जाता है कि पैदल यात्री को जाना मना है या सड़क पार करना भी मना है। ओके, उसके बाद देखिए फिर से ये ट्रिक वाला याद आ गया, देखिए यहाँ पे ऐसे ब और ड, इधर ब मान लीजिएगा और इधर ड, जिस तरह जिस साइड से वहाँ पे लिख रहे होते हैं ना उधर दाहिना मान लीजिएगा इस साइड, और इधर बायां मान लीजिएगा। ओके, तो देखिए एरो क्या दे रहा है कि एरो सीधा गया और किधर किधर मुड़ गया, दाहिने तरफ मुड़ गया, उसको क्या किया, क्रॉस कर दिया, यानी काट दिया, यानी कि दायां मोड़ निषेध, यानी दायां मुड़ना मना है। ओके, तो ये फिगर ये बताना चाह रहा है। उसके बाद देखिए फिर यहाँ पे ड और ब, इधर ब, मतलब ये हम बताए ना, ये जो ट्रिक है ये खून में घुसा देंगे, लास्ट तक बने रहिए केवल। ओके, और एक बात और हम आप लोगों को बता दें कि अगर मजा आ रहा है तो एक लाइक तो बनता है, और अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ओके, देखते हैं बायां मोड़ निषेध, यानी कि सीधा गया है और किधर मुड़ गया है, बायां की तरफ, एरो इधर बायां की तरफ मुड़ा है ना, और इसको क्या किया, क्रॉस कर दिया है, यानी कि काट दिया है। ओके, उसके बाद देखिए यानी कि बायां मुड़ना मना है। उसके बाद देखिए यू टर्न, यू टर्न मतलब सीधा गया है और वापस आ गया है, तो और उसको क्या किया है, गया और वापस नहीं, यानी कि इसको मना दे रहा है, यानी कि क्रॉस किया है, यानी कि आगे से आपको यू टर्न लेना मना है। ओके, उसके बाद ये देखिए नेक्स्ट फिगर क्या बोल रहा है, हर एक फिगर, फिगर कुछ ना कुछ बोल के ही जा रहा है। देखिए क्या बोल रहा है, ये सीधा जा रहा है एक गाड़ी और इधर से गया एक, मतलब कि ये ओवर, इसका मतलब समझ लीजिए कि ओवरटेक करना चाह रहा है, लेकिन इसको क्या क्रॉस कर दिया, यानी कि जो रास्ते पे आप जा रहे हैं वहाँ पे ओवरटेक नहीं कर सकते हैं। अगर ऐसा फिगर दिख जाए ना तो आप ये समझ लीजिएगा कि देखिए बोला है ना ओवरटेक करना नहीं चाहिए, यानी कि ओवरटेक करना इस जो मार्ग है यहाँ पे मना है, आप ओवरटेक नहीं कर सकते हैं। देखिए ओवरटेक वाले को काट दिया है ना, सीधा जा रहा है इसको नहीं काटा है, लेकिन ये जो ऐसे ऐसे गया है, जो इस ये जो एरो है इसको काटा है। ओके, उसके बाद देखिए आगे क्या है, हॉर्न निषेध, यानी कि हॉर्न दे के और इसको काट दिया, यानी कि हॉर्न निषेध, यानी कि हॉर्न बजाना मना है। उसके बाद देखिए नो पार्किंग, जब इस तरह के सिंबल दिख जाए ना, बीच में क्या ब्लू रहा और इसको काट दे तो समझ लीजिएगा कि नो पार्किंग होगा। और इस तरह के देखिए जब डबल क्रॉस आ जाए ना, सिंगल क्रॉस में मान लीजिएगा नो पार्किंग है, लेकिन जब डबल क्रॉस आ जाए ना और पीछे ब्लू पट्टी रहे तो गोलाकार में तो क्या होगा, क्या होगा बताइए, रुकना या पार्क करना नहीं, ना तो आपको वहां पे रुकना है और ना ही पार्क करना है, सीधा चलते जाना है। ओके, या वहाँ पे आपको रुकना भी नहीं है, जैसे कोई कोई रुक के देख लेता है ना, जैसे चलो थोड़ा बहुत काम है जे रुक के और कर लेते हो, वैसा नहीं, आपको रुकना नहीं है, बस वहाँ से गाड़ी निकालते जाना है, वहाँ पार्किंग नहीं तो नहीं करना है। ओके, उसके बाद देखिए क्या है, ये देखिए पचास मतलब क्या रहता है, पचास कहने का मतलब पचास गति सीमा, यानी कि यहाँ इस रोड पे आप लोग, आप लोगों को ये बता रहे हैं, यहाँ क्रॉस नहीं दिया, यहाँ पर आप लोगों को आदेश दे रहा है, यहाँ पे तो यहाँ भी आदेश दे रहा था लेकिन यहाँ न करने का आदेश दे, दे रहा था और यहाँ क्रॉस नहीं है, यानी कि गति सीमा बता रहा है कि 50 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से आप इस रोड पे चलते रहना है। कितना, पच्चीस, पचास किलोमीटर पर आवर के स्पीड से। जैसे बोलता है ना आगे घनी आबादी क्षेत्र है, 25 किलोमीटर के आवर से ही चले, हॉर्न न बजाए, तो इस, इसी तरह यानी कि ये आपको आदेश दे रहा है कि 50 किलोमीटर की, ए, 50 किलोमीटर की जो प-, स्पीड से आपको चलते रहना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे चौड़ाई सीमा, यानी चौड़ाई सीमा इसके सड़क के बीच का चौड़ाई बता रहा है कि दो मीटर है, ओके। उसके बाद ऊंचाई सीमा, यानी कि आपको ये बता रहा है कि आगे इतना हाइट होने वाला है, सड़क है जो इतना हाइट मतलब चढ़ा चढ़ाई है, ओके। तो इस तरह और चढ़ाई का अलग भी है, लेकिन ये आपको पार्टिकुलर बता रहा है कि आ, जो सड़क का ऊंचाई है वो कितना है, कितना है, 3.5 मिलीमीटर है, मीटर है, मिलीमीटर मत समझ लीजिए, मिलीमीटर बहुत छोटा होता है, मीटर में है, ओके। उसके बाद देखिए क्या है नेक्स्ट, ये दोनों समझ गए ना, चौड़ाई सीमा यानी कि आपको चौड़ाई बता रहा है, ऊंचाई मतलब सड़क की आपको ऊंचाई बता रहा है कि इत, इतने ऊंचाई पे है, नीचे साइड से इतना गहरा है, इसलिए आप लोग सचेत होके गाड़ी चलाए, ओके। मतलब, मतलब ये नहीं कि जे कोई कोई होता है ना कि जे देखता है नीचे खाई नहीं है तो नीचे ही जाने देता है, तो खाई आपको बता रहा है जे इतना ऊंचाई पे सड़क है। उसके बाद देखिए लंबाई सीमा, ये क्या है, तो आपको ये बता रहा है कि इतना लंबाई का गाड़ी इस मतलब यहाँ पे ले जाए, इससे ज़्यादा लंबाई की गाड़ी आप नहीं ले जा सकते हैं, ओके। तो ये लंबाई सीमा बताया। उसके बाद भार सीमा पाँच टन, पाँच टी कहने का मतलब क्या है कि आप पाँच टन, टन का जो गाड़ी है उसका, उसको ही ले जाए, ओके। तो उससे ज़्यादा का, उससे ज़्यादा का न ले जाए, ओके। और उसके बाद एक्सल भार सीमा, यानी कि जो एक्सल पर वेट होता है ना, जो लोडिंग रहता है, ये तो पाँच टन का गाड़ी हो गया, लेकिन एक्सल का वेट एक अलग होता है जो एक्सल भार सीमा कहलाता है। तो ये एक्सल वेट जो होता है चार टन, तो इसका जो ये फिगर दिखेगा ना, तो इसका कहने का मतलब जो चार टन की क्षमता वाले एक्सल लोड है वही गाड़ी ले जाए, बाद बाकी गाड़ी को आप नहीं ले जा सकते हैं, ओके। उसके बाद देखिए जब ये क्रॉस में और ब्लैक कलर का आ जाए ना, तो प्रतिबंध समाप्त, यानी कि जो प्रतिबंध लगाया गया है ना, जब मान लीजिए ये प्रतिबंध है, यू टर्न, मान लीजिए ये ओवरटेक करना मना है, तो ये प्रतिबंध समाप्त करने के लिए भी को-, कोई सूचना चाहिए ना, मतलब कोई संकेत चाहिए ना, तो उसके लिए ये संकेत है, यानी कि प्रतिबंध समाप्त हो गया। उसके बाद देखिए ये, ये फिगर हो जाए तो क्या होगा, तो ये फिगर कहने का मन अनिवार्य बायां मोड़, यानी कि अनिवार्य, यानी कि आपको देखिए यहाँ भी वो ट्रिक याद आ गया ना, ब और ड, यानी कि इधर बायां और इधर दाहिना, सॉरी देखिए इधर क्या हो जाएगा, इधर दाहिना, ड मतलब कि इधर दाहिना और इधर बायां, यानी कि इधर बायां मुड़ना है। तो एरो किस साइड दिखा रहा है, बायां की ओर ना, तो यानी कि अनिवार्य बायां मोड़, यानी कि बायां मोड़ना आपको अनिवार्य है, ओके। तो ये दिखा रहा है। उसके बाद देखिए सीधा जाना अनिवार्य, यानी एरो किधर दिखा रहा है, और ये जो अनिवार्य वाला रहेगा ना, आदेशक वाला, तो ये तो क्या ये गोलाकार में रहा, लेकिन अनिवार्य वाला जितना संकेत है ना, इसके पट्टी जो रहेगा वो पीछे का ब्लू रहेगा, ओके। जैसे दिख ही रहा है, ये जितना है ये सब अनिवार्य संकेत है। ये देखिए ये जो दिख रहा है ये सब क्या है, अनिवार्य संकेत है। तो देखिए आ, सी, ये देखिए सीधा, यानी कि एरो सीधा दिखा रहा है, यानी कि आपको सीधा जाना है, इधर उधर दाएं बाएं नहीं मुड़ना है, ये संकेत बता रहा है। उसके बाद देखिए फिर से द और ब वाला, इधर ब हो जाएगा और इधर द, यानी कि ये एरो इधर जाकर किधर मुड़ गया, दाहिना, यानी कि अनिवार्य दायां मुड़ कि आपको दायां मुड़ना ही है। ओके, उसके बाद देखिए एक ये एरो क्या दिखा रहा है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। ओके, तो ये देखिए जो फिगर है ये पक्का पूछा जाएगा एग्जाम में। ओके, तो देखिए क्या है, ये लोग ये मतलब सीधा का एरो दे रहा है और ये इस इस साइड किस साइड का एरो दे रहा है बताइए, हम ही बताएंगे क्या, आपको भी बताना फर्ज बनता है ना, तो बताइए इस साइड क्या है। तो इधर ये जो ट्रिक है अपना द और ब वाला, यानी कि इधर किस साइड जा रहा है, दाहिना ओर, तो क्या होगा, सीधा जाना या दायां मुड़ना। ये सब देखिए जुगाड़ू ट्रिक पे याद रखिएगा ना, तो वहां जाके फिर हवा हवा दिखेगा, फिर वहां पे ऊपर देखिएगा देखिए दायां होगा कि बायां होगा, बायां होगा कि दायां होगा, और गलती करके आइएगा। तो इसलिए आपको क्या करना है, ये जो शशि जुगाड़ू ट्रिक है इसको ध्यान रखना है। ओके, तो उसके बाद ये हो गया, यानी कि सीधा जाना या दायां मुड़ना अनिवार्य है, आप बायां नहीं मुड़ सकते हैं। ओके, उसके बाद देखिए सेम इसमें क्या आ गया, इसमें भी द और ब वाला, इधर ब हो जाएगा। हमेशा याद रखिएगा, जो स्क्रीन पे ऐसे लिख लीजिएगा, मतलब इमेजिनेशन वहाँ पे लिखने थोड़ा थोड़ा देगा, मार्कर नहीं ना देगा जब आप लिख लीजिएगा, इमेजिनेशन कर लीजिएगा। तो देखिए ये सीधा जा रहा है और नहीं तो इधर किधर मुड़ रहा है, इधर बा, बा, बाएं तरफ मुड़ रहा है, तो इसलिए इसका क्या है, सीधा जाना या बाएं मुड़ना अनिवार्य है। ओके, उसके बाद देखिए ये क्या संकेत दे रहा है, तो देखिए ये तिरछा में दे रहा है, यानी कि ये इधर ब और इधर द, यानी कि इधर दाहिना और इधर बायां, तो ये संकेत है, भले इंक्लाइंड है लेकिन इंक्लाइंड में किस तरह दे रहा है, बायां की तरफ, इसलिए बाएं रहना अनिवार्य है, यानी कि आप बाएं हैं ना तो बाएं ही रहे, दाहिना जाने की कोई जरूरत नहीं है। ओके, उसके बाद देखिए अनिवार्य इस तरह का फिगर जब पुल बनता है ना एक साइड से, तो वहां पे आपको दिखने को मिल जाएगा। उसके बाद देखिए अनिवार्य साइकिल रास्ता, यानी कि आगे साइकिल रास्ता, ये साइकिल रास्ता के लिए अनिवार्य है, आप उसमें कोई वाहन वगैरह या कुछ भी न ले जाए। ओके, उसके बाद देखिए हॉर्न दे दिया है, यानी कि हॉर्न बजाना अनिवार्य है, यानी कि हॉर्न आप बजा सकते हैं। ये देखिए जैसे हॉर्न का यहाँ पे था ना, ये क्या है देखिए हॉर्न का था जो मना बोल रहा था, है ना, ये देखिए हॉर्न निषेध, ये हॉर्न मना में इस तरह यानी कि हॉर्न दे के क्रॉस कर दिया है, लेकिन यानी आपको अनिवार्य दे रहा है, यानी कि हॉर्न आप बजा सकते हैं, तो ये हॉर्न बजाना यानी कि ब्लू पट्टी में यहाँ पे क्रॉस नहीं ना किया है, तो इस तरह का संकेत अगर दिख जाए ना तो समझ लीजिए समझ लीजिएगा कि हॉर्न बजाना अनिवार्य है। तो चलिए इसी प्रकार अपना जो टाइप वन है वो समाप्त हुआ। क्या है, अनिवार्य अथवा आदेशक संकेत। क्या है, अनिवार्य अथवा आदेशक संकेत समाप्त हुआ। अब हम लोग आते हैं टाइप टू में, जो कि क्या है, देखिए टाइप वन तो हम लोग अनिवार्य अथवा आदेशक संकेत अभी जस्ट समाप्त किया। अब क्या कर रहे हैं, चेतावनी परक संकेत, उसके बाद सूचनात्मक सूचना परक संकेत देखेंगे। बताए ना, एक ही वीडियो में पूरा यातायात संकेत है वो कंप्लीट करने वाले हैं, तो बस हमारे साथ बने रहना है और इससे बाहर कुछ नहीं। जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा वो यहीं से पूछा जाएगा, इससे बाहर कुछ भी नहीं। तो चलिए पहले चेतावनी परक संकेत है उसको हम लोग परिभाषित कर लेते हैं। तो ये क्या है, तो ये हम लोग देखते हैं। और ये सब जो बताए हैं शुरू में ही बताए हैं, जो संकेत है इसको ऑर्डर फॉलो करने के लिए जो मोटर यान अधिनियम 1988 है वो कि कौन सा धारा है, तो धारा दो का जो धारा है, धारा दो का पैंतालीस है, इसमें बोला गया है कि जितना भी संकेत है इसको पालन करना अनिवार्य है। ओके, तो देखते हैं चेतावनी परक संकेत क्या है। तो चेतावनी परक संकेत वाहन चालकों को आगे आनी आने वाली असामान्य परिस्थिति या खतरों के बारे में सावधान करने के लिए होते हैं। ये संकेत आकार में तिकोने, तिकोने कहने का मतलब त्रिभुज आकार में तीन कोना, या एक कोना, दो कोना और तीन कोना, तीन आकार इस तरह के देखेंगे और रेड कलर का ही दिखे। देखते हैं कैसे। मोटर यान अधिनियम 1988 में निम्नलिखित चेतावनी पर चेतावनी परक संकेत वर्णित है। तो कौन कौन सा संकेत है ये समझ लीजिए। देखिए पहले इसके बारे में समझ। चेतावनी परक संकेत वाहन चालकों को आगे आने वाले असामान्य परिस्थिति को या खतरे के बारे में सावधान करने के लिए, यानी कि आपको ये काम करना ही नहीं है। मान लीजिए आगे कुछ आपको बाधा आ रहा है तो वो बाधा से आपको सावधान कर रहा है कि आप लोग सचेत हो जाइए कि ये जो बाधा है वो आने वाला है। ओके, तो आपको क्या करना है कि सचेत हो जाना है, आपको अपना पोजीशन पे आ जाना है। ओके, तो ये किस प्रकार संकेत है, तो इसलिए चेतावनी मतलब शब्द से ही स्पष्ट हो रहा है, यानी कि आपको चेतावनी दे रहा है। तो देखते हैं क्या है। देखिए जो फिगर वन है इसमें भी जो ट्रिक है वही ट्रिक अपना आएगा, वही ब और सॉरी इधर क्या हो जाएगा, देखिए द और ब वाला। और ये याद रखिएगा, इधर द मान लीजिए इधर ब मान लीजिए, यानी कि इधर दाहिना और इधर बायां। तो जो ये एरो है ब्लैक वाला वो किस साइड गया है, यानी कि इस साइड जाके इधर दाएँ की ओर मुड़ गया है, तो इसलिए दाईं ओर मोड़ है। यानी यानी को तो ये, यानी ये बता रहा है चेतावनी परक संकेत, ये बता रहा है आपको कि आपको आगे तो जाना है लेकिन क्या करना है, दाईं ओर मुड़ जाना है। दाईं ओर मोड़ यानी कि दाईं ओर जो है वो मोड़ है, हल्का जो सड़क है वो मोड़ है, आगे सड़क पे मोड़ है। ओके, तो ये गाना तो सुने ही होंगे। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। उसके बाद देखिए इसमें भी वही ट्रिक है, तो द और ब वाला, यानी कि ये एरो किधर जा रहा है, तो एरो जा रहा है बायां बाएँ की ओर, यानी कि बाएँ मोड़ है आगे, आपको चेतावनी दे रहा है, आपको ये संकेत दे रहा है कि आप धीरे चले, आगे बाएँ साइड बाएँ मोड़ है। ओके, उसके बाद देखिए, उसके बाद ये क्या है तो देखते हैं।
दाईं ओर ये संकेत क्या, देखिए सीधा गया और यू टर्न आ गया, और यही जो ट्रिक है अपना, इधर दाहिना हो जाएगा इधर बायां हो जाएगा, तो किधर से मुड़ा है, यानी कि दाईं ओर से जाके टर्न लिया है, तो क्या है, दाईं ओर दोहरा मोड़, यानी कि ये कहने का मतलब है कि जो ये मोड़ है ना, सड़क है, वो जाके आगे और मतलब दाईं ओर मुड़ा और फिर दाईं ओर मुड़ गया, यानी कि दोहरा मोड़ इसको हम लोग बोलते हैं। मतलब आगे जाके दाहिना मुड़ जाना एक मोड़ कहलाया, और फिर दाईं ओर मुड़ के यानी कि यू टर्न भी बोल सकते हैं, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, दाईं ओर दोहरा मोड़, यानी कि दो बार मोड़ है। ओके, तो इस तरह के सड़क होते हैं, कहीं कहीं पे ऐसा सड़क आपको देखने को मिल जाता है, तो इसलिए ऐसा संकेत दिखे ना तो समझ लीजिएगा कि दाईं ओर दोहरा मोड़ है, गया और दायां मुड़ा और फिर दायां मुड़ना है। ओके, तो हो गया। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्या है। सेम इधर हो गया, यानी कि सीधा गया, ये देखिए इधर हो जाएगा दाहिना और इधर बायां हो जाएगा, तो इधर सीधा जाके और बायां मुड़ गया, और फिर आ, ये क्या किया, इस जो फिर से बायां मुड़ा, यानी कि उल्टा ऐसे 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 गया ना, तो इसलिए बाईं ओर दोहरा मोड़, यानी कि एक बार यहाँ मुड़ा और एक बार यहाँ मुड़ा, तो इसलिए इसको हम लोग दोहरा मोड़ बोलते हैं। और किस तरफ के, तो बाईं तरफ मुड़ा, इसलिए बाईं ओर के दोहरा मोड़ कहते हैं। उसके बाद देखिए ये क्या है, यानी कि ये देखिए ये और ये सब कौन सा फिगर में रहते हैं, त्रिभुज आकार में है ना, तीन कोण वाला में है, तो इसलिए तिकोने मतलब आकार बोलते हैं इसको। तो देखिए इस ये फिगर क्या बोला है, सीधे गया और फिर क्या किया, ये दाहिना मुड़ा, यानी कि देखिए ये सीधे गया और दाहिना मुड़ा और फिर सीधा चला गया, मतलब आगे चला गया। तो क्या हुआ कि दाहिने मुड़कर फिर आगे, मतलब सीधे जा रहा है, दाहिना मुड़ा फिर आगे, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, दाहिने मुड़कर फिर आगे। सेम उसी तरह देखिए यहाँ पे क्या रहेगा, तो यहाँ पे देखिए यहाँ भी क्या ट्रिक आ जाएगा, द और ब वाला। तो यहाँ भी देखिए सीधा गया, फिर क्या बायां मुड़ा और फिर सीधा चला गया। ओके, तो यानी कि बायां बाएँ मुड़कर फिर आगे। ओके, यानी कि देखिए सीधा गया, देखिए सीधा गया और किधर इस साइड मुड़ा, यानी कि बायां मुड़ा और फिर कहाँ चला गया, आगे चला गया। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, बाएँ मुड़कर फिर आगे। उसके बाद देखिए आगे चढ़ाई है, यानी कि गाड़ी है और देखिए ऐसे ढलान टाइप का ये बनाया गया है और इस पे गाड़ी चढ़ रहा है, तो मतलब ये चढ़ता हुआ दिख रहा है ना, इसलिए इसको हम लोग क्या बोलेंगे, आगे चढ़ाई है। सेम सेम देखिए यहाँ पे इस तरह के ढलान पे जब गाड़ी उतरता हुआ दिखे ना, तो समझ लीजिएगा कि आगे उतराई है। यहाँ पे क्या है देखिए उतरते हुए पर ये इस दोनों फिगर में लोग कंफ्यूज रहते हैं और इसलिए हम दोनों साथ में रखे हैं। तो आपको इस तरह का फिगर दे-, देखना होगा कि मतलब गाड़ी का जो बोनेट है वो आगे यानी कि चढ़ाई पे है और उतराई यानी कि आगे जो ये है ना, देखिए उतर रहा है ना, ढलान इस तरह के रहे तो क्या समझ लीजिएगा कि आगे उतराई है, यानी कि ढलान इस तरह के है, और जब चढ़ाई रहेगा तो इस तरह के दिखेगा। उसके बाद देखते हैं संकरा पुल, यानी कि देखिए ये सीधा गया और उसके बाद जो रास्ता है ये छोटा हो गया है, इसका जो स्पेस है ये छोटा हो गया ना, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, संकरा पुल है, यानी कि आपको चेतावनी दे रहा है कि आगे संकरा पुल है। उसके बाद देखिए आगे चौड़ी सड़क है, यानी कि देखिए ये इसका सड़क का चौड़ाई देखिए और आगे वाले का देखिए, तो आगे का ज़्यादा है और पीछे का एकदम छोटा है, तो इसलिए क्या होगा, आगे सड़क चौड़ी है, ये संकेत कहने का। आगे सड़क तंग है, यानी कि आगे सड़क का जो चौड़ाई है वो कम है। देखिए यहाँ तो चौड़ाई ज़्यादा है लेकिन आगे जाके क्या है वो थोड़ा पतला हो गया, मतलब इसका जो चौड़ाई है वो कम गया, तो इसलिए आगे सड़क तंग है जिसको हम लोग बोलते हैं, यानी कि आगे सड़क की चौड़ाई कम है ये भी बोल सकते हैं। उसके बाद देखिए ये देखिए गाड़ी है और ऐसे ऐसे फिगर दिख जाए ना तो ऐसा समझ लीजिएगा फिसलन, यानी कि आगे जैसे होता है ना कोई कोई सड़क ऐसा होता है जो फिसलन भरी रहता है, तो उसको पहले से संकेत देने के लिए इस तरह का जुगाड़ किया गया है। देखिए ये है ना, यानी कि ऐसे ऐसे संकेत है ऐसे ऐसे, तो इसका मतलब समझ लीजिएगा कि फिसलन भरी सड़क, आगे फिसलन भरी सड़क है, हाँ, मतलब चेतावनी दे रहा है कि सही से जाए, जो गाड़ी इधर उधर फिसल सकता है। ओके, तो उसके बाद देखिए वो देखिए बिखरी बजरी, यानी कि ये देखिए बजरी टाइप के दिख रहा है ना, तो आपको ये स्पष्ट दिख रहा होगा कि बिखरी बजरी, यानी कि आगे रास्ता पर बजरी है, जो जैसे सड़क का निर्माण होते रहता है तो बजरी उसी को ना पत्थर वगैरह छोटा छोटा रहता है या कुछ भी हो गया, सड़क टूटा उटा हुआ रहता है तो वहाँ बजरी यानी कि बजरी है वो बिखरा हुआ है, ये आपको संकेत दे रहा है स्पीड में न जाए। उसके बाद देखिए पैदल यात्री, यात्रा है और जेबरा क्रॉसिंग पे खड़ा है ना, यानी कि पैदल यात्री पथ पार पथ, यानी कि आगे सड़क पे है वो पैदल यात्री के लिए जो जेबरा क्रॉसिंग है वो बनाया गया है, ये संकेत बता रहा है। ओके, तो इस तरह के संकेत मतलब फिगर देखिए, और वो जैसे ये सब में तो ट्रिक काम आ जाएगा, ये सब जो दाहिना मोड़ बाया मोड़ है उसमें क्या आ जाएगा, द और ब वाला ट्रिक आ जाएगा काम। और ये जो फिगर वाला है इसमें आप फिगर देखिए और एक से दो बार देखिएगा ना ये क्लास तो पूरा क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा, आपको रटने का को कोनो जरूरत नहीं होगा। ओके, उसके बाद देखिए साइकिल पार पर, यानी कि ये आपको बताएगा कि साइकिल क्रॉस करने वाला ये साइकिल है, और देखिए पथ है ना बनाया हुआ, यानी कि साइकिल क्रॉस करने वाली आगे रास्ता है, मतलब आपको चेतावनी दे रहा है। उसके बाद देखिए ये तो फिगर सब बच्चा बच्चा जानता है, क्योंकि हर एक स्कूल के आगे ऐसा फिगर लगाया गया है, बच्चा है और ये दौड़ते हुए दिखाई देता है, यानी कि आगे स्कूल है, ये फिगर दर्शा रहा है। ओके, उसके बाद ये भी फिगर सब जानते हैं, यानी देखिए आदमी है और ये काम कर रहा है, ऐसा प्रतीक हो रहा है ना जो काम कर रहा है, तो ये मतलब काम चालू है, वर्क इन प्रोसेस। अगर ऐसा फिगर दिखे ना तो आपको समझ लेना चाहिए आगे काम चालू चालू है। और ये कौन सा संकेत है, चेतावनी परक संकेत, यानी चेतावनी दे रहा है, चेतावनी दे रहा है मतलब काम चालू है, लेकिन हम लोग धीरे धीरे आराम से जा सकते हैं। हो सकता है कोई जो मजदूर वगैरह जो काम कर रहा है वो सड़क पार कर रहा है या कोई भी, तो वो मतलब परेशानी ना हो, तो इसलिए आपको पहले ही ये चेता रहा है। उसके बाद देखिए ये पशु आ गया, और पशु यानी कि आगे पशु पशु इलाका वाला क्षेत्र है, यानी कि कहीं कहीं खाली सड़क रहता है। तो खाली सड़क में ये होता है कि सड़क पे क्या है, जो पशु पार कर सकता है, तो ऐसा संकेत दे दिया जाता है कि आगे जो पशु है वो कभी भी आ सकते हैं, इसलिए आप लोग सावधानी से जाए। जैसे जो नीलगाय वगैरह बोलते हैं, जो जंगली जानवर होते हैं, जो भी है, तो वो क्या होते हैं उसको थोड़ा थोड़ा पार्टिकुलर टाइम पे कभी वो जो रोड है वो क्रॉस कर दे, कर लेता है, तो वो कारण बहुत सारे एक्सीडेंट हो जाते हैं। तो उस इलाका को ऐसा संकेत पहले, इस इलाका आने से पहले ऐसा संकेत दे दिया जाता है ताकि जो भी ड्राइवर हो वो मतलब चेतावनी परक संकेत को मान ले और चेत जाए कि आगे पशु मतलब रास्ता क्रॉस करेगा। ओके, तो ये हो गया। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं क्या है। देखिए ये पत्थर, देखिए ये जो पहाड़ टाइप का दिख रहा है ना, और ये सब त्रिभुज आकार में यानी कि चेतावनी परक संकेत में हम लोग बात कर रहे हैं। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा नाम। कभी कभी क्वेश्चन ही पूछ देगा जो बताइए ऐसा देगा, बताइए कौन सा संकेत है, ये चेतावनी परक संकेत का सिंबल है। ओके, तो देखिए पत्थर जो है वो ऐसे ऐसे गिरता हुआ प्रतीत हो रहा है, इसलिए ऐसा संकेत आ जाए ना तो इस तरह के जो पहाड़ी इलाका में जाइएगा ना तो अक्सर ऐसा मतलब कहीं टूर पे निकलिएगा बाहर वगैरह, अगर मान लीजिए जम्मू कश्मीर या कहीं भी जा रहे हैं या हिमाचल प्रदेश वगैरह जा रहा है, तो ऐसा फिगर आपको बहुत दिख, दिखेगा कि पहाड़ी इलाका में जा रहा है कि आगे पत्थर गिरने की संभावना है, गाड़ी को सही मतलब आप लोग सच मतलब पहले से ही चेतावनी दे रहा है आपको। उसके बाद नाव, नाव का संकेत यानी कि आगे नाव वाला जो बोट क्लब वगैरह होता है ना, तो वो सबको संकेत दे, दे रहा है कि आगे बोट क्लब है, यानी कि नाव ठहरने की जो स्टेशन बनाया जाता है वो है। ओके, उसके बाद देखिए जैसे कहीं कहीं पे होता है जे नाव से ही लोग एक जगह से दूसरे जगह जाता है, तो नाव का एक स्टेशन होता है जो वहीं से वो नाव से लोग बैठ के जाएंगे और एक जगह से दूसरे जगह यानी कि नदी पार करके उस पार जाएंगे। ओके, तो इस तरह का वहाँ पे संकेत दिया जाता है। उसके बाद देखिए ये क्रॉस यानी कि चौराहा का संकेत, ये तो सब बच्चा बच्चा जानता है, यानी कि इस तरह के संकेत दिख जाए यानी कि आगे चौराहा है। उसके बाद देखिए मध्य रेखा में अंतराल, यानी कि दो सड़क है और दो सड़क के बीच ऐसा कहीं पे देखते होंगे कि मध्य रेखा में बीच में पार्क जैसा बना रहता है, तो वही जो अंतराल रहता है ना, इसको हम लोग बोलते हैं मध्य रेखा में अंतराल। और कहीं कहीं पे नहीं भी रहता है एक ही रोड में, तो इसका इस, कहने का मतलब है कि आगे यहाँ से मध्य रेखा में अंतराल वाला रास्ता है। ओके, उसके बाद देखिए ये देखिए फिर से क्या द और ब वाला ट्रिक पे, यानी कि देखिए ये जो रास्ता सीधा जा रहा है लेकिन ये किधर निकला है, दाहिने तरफ की ओर, यानी कि दाईं ओर रास्ता, यानी कि मुख्य मार्ग से दाईं ओर रास्ता है। ये सेम इस तरह इसमें देखिए ये रास्ता सीधा जा रहा है और ये किधर गया है, बाईं ओर, यानी कि बाईं ओर का रास्ता। तो समझ रहे हैं ना, इस, इस तरह आपको फंसाएगा और ये ट्रिक ही वहाँ काम आएगा। जब ऐसा क्वेश्चन आएगा ना तो जब ट्रिक वहाँ पे टिक मारिएगा A B C D option में, तो मेरा नाम जरूर आपका याद आएगा, जो सर का जुगाड़ यहाँ काम आया। ओके, और एक नंबर आपके नाम। चलिए, और सिलेक्शन तो कोई रोक ही नहीं पाएगा। उसके बाद देखिए क्या है, बाई वाई तरफ, वाई तरफ बाएं तरफ का वाई जंक्शन, यानी सीधा गया और ये, ये देखिए द और ब, इधर दाहिना और इधर बायां, सीधा गया और इधर बाएं मिल गया, और क्या वाई टाइप के दिख रहा है ना, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, वाई, वाई तरफ के वाई जंक्शन। वाई मतलब वाई आकार का ए बी सी डी नहीं होता है, उसमें वाई आकार का है। उसके बाद देखिए इसमें क्या है, सीधा गया और क्या हुआ, क्या दाएं, इधर द और ब जो अपना ट्रिक है, तो इधर किधर मुड़ गया, इधर दाहिने हो, तो वो दाएं तरफ के वाई जंक्शन। और इसी में कंफ्यूज करेगा, इसलिए हम दोनों फिगर देख रहे हैं ना कैसे साथ में लाए हैं। वाई जंक्शन यानी कि इधर दाहिना भी मुड़ रहा है द तरफ भी और इधर बाएं तरफ भी, तो इसको हम लोग केवल वाई, वाई, वाई जंक्शन यानी कि वाई आकार में है। ओके, और ये जो ये सब हमें दाएं हो गया और ये बाएं हो गया, तो याद रखिएगा ये मत वाई जंक्शन आएगा तो वाई जंक्शन इसको भी वाई जंक्शन मार के आ जाएगा, ऐसा नहीं। अगर ऐसा सीधा गया अगर इधर निकला है तो क्या मानिएगा, बाएं तरफ, और सीधा गया और इधर निकला है तो क्या मानिएगा, दाएं तरफ। और ऐसे ऐसे मतलब बीच से क्रॉस किया यानी कि दाहिना भी गया और बायां भी गया, तो इसको हम लोग क्या मानेंगे, वो केवल और केवल वाई, वाई जंक्शन। ओके, उसके बाद देखिए ये टी आकार में यानी कि एक सीधा सड़क जा रहा है, मुख्य मार्ग है मान लीजिए सीधा जा रहा है और उसमें एक सड़क ऐसा आ गया, तो ये टी आकार में हो गया ना, यानी इसको हम लोग बोलेंगे टी जंक्शन। ओके, उसके बाद देखिए विषम सड़क मतलब देखिए, और उससे बाद है विषम सड़क संगम यानी कि एक से अधिक सड़क, यानी कि इसमें दाहिना भी गया है और बायां भी गया है, यानी कि द साइड भी गया है और ब साइड भी गया है, जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, विषम, विषम सड़क संगम। ओके, और सेम ये देखिए है ना, यहाँ भी विषम सड़क संगम यानी कि दोनों साइड मार्ग कटा हुआ है। उसके बाद देखिए इस तरह जब ए, फिगर दिख जाए ना तो समझ, देखिए इस जो पट्टी है सीधा मुख्य मार्ग वाला वो थोड़ा मोटा है, जो देखिए ये, ये जो है ये मोटा है ऐसे वाला, और ये पतला है यानी कि आगे मुख्य मार्ग है। मान लीजिए आप पतले सड़क से जा रहे हैं तो आपको ये दर्शाएगा कि आगे मुख्य मार्ग है यानी कि आगे एनएच वगैरह है ये। और सेम यहाँ भी देखिए, यहाँ पे क्या है, ये जो सीधा गया है ये वाला है थोड़ा मोटा है और ये जो है वो पतला सड़क है, यानी कि यहाँ पर भी आपको समझ लेना है कि आगे मुख्य मार्ग है। ये दोनों फिगर में आपको सेम चीज़ समझना है कि आगे मुख्य मार्ग है। और ये तो सब जानते हैं कि गोल चक्कर, गोल चक्कर यहाँ से सड़क है वो गोल चक्कर है। देखिए ऐसे गया ऐसे गया 360 डिग्री में रोटेट कर गया तो गोल चक्कर है। ओके, तो और गोल चक्कर का तो नियम भी आप बहुत बताए हैं, तो वो आप लोग जाके देख सकते हैं। तो देखिए खतरनाक गहराई यानी कि ये आपको चेतावनी दे रहा है। देखिए ऐसे सड़क है ऐसे ऐसे, मतलब कि आपको ये दे रहा है कि आगे रास्ता टूटा हुआ है, खतरनाक गहरा है, आप स्पीड में गाड़ी ना ले जाए, एक स्पीड लिमिट पे जाए और उसके बाद वो क्रॉस करे। ओके, तो इसे गड्ढा टाइप के दिखा ना, यानी कि गहराई देख रहे हैं ना, ये गड्ढा देखिए।
ये जो गड्ढा टाइप का दिख रहा है, ये जो गड्ढा टाइप का दिख रहा है यानी कि खतरनाक गहरा है। उसके बाद रबर स्ट्रिप, जब दो देखिए हम इसमें लोग कंफ्यूज रहते हैं जैसे sir speed breaker rubber strip क्या है। देखिए रबर स्ट्रिप कहने का मतलब दो अगर दिख जाए ना, ये वाला देखिए ऐसे आया ऐसे और ऐसे दो दिख जाए ना, तो इसको आप लोग क्या मान लीजिएगा रबर स्ट्रिप। और उसके बाद ओवर खाबर रास्ता यानी कि तीन दिख जाए और थोड़ा ऊंचा ऊंचा दिख जाए ना, तीन दिख जाए, देखिए ये तीन दिख रहा है ना, तो इसको आप लोग क्या मानिएगा उभर खाबर रास्ता है। लोग कंफ्यूज रहते हैं सर ये भी ब्रेकर, ये भी ब्रेकर, ये भी ब्रेकर, लेकिन स्पीड ब्रेकर होता है वो एक ही होता है, एक ही होता है और एक ही ऐसे देखिए स्लोप टाइप का बना रहता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं स्पीड ब्रेकर। तो आज के बाद ये तीनों में कंफ्यूज मत होइएगा। एक तो हो गया रबर स्ट्रिप जो कि दो है, दो उठा हुआ है, और जो उबड़ खाबड़ रास्ता कहने का मतलब कि तीन उठा हुआ है, ओके, जो ये फिगर में दिख रहा है। और जो स्पीड ब्रेकर है उसमें एक ही जो पट्टी रहता है, एक ही उठा रहता है, ओके, तो ये हो गया। उसके बाद देखिए बैरियर है और बैरियर है और घर टाइप का यहाँ पे यानी कि आगे बैरियर है। मॉल वगैरह कहीं भी जाइएगा ना या चेक पोस्ट पे आपको दिख जाएगा जो नहीं आगे बैरियर है, चेक पोस्ट लगा हुआ है, ओके। तो ऐसे मतलब ऐसा फिगर दिख जाए तो आप लोगों को सचेत मतलब चेतावनी दे रहा है कि आगे बैरियर है। उसके बाद देखिए ऐसे ऐसे जब दिख जाए ना ये आकार में, जब ये दिख जाए देखिए तो मोड़ों की श्रृंखला यानी कि एक से अधिक मोड़ है, एक मोड़ नहीं है। मान लीजिए ऐसा एक मोड़ नहीं है, मोड़ों की श्रृंखला है यानी कि एक दो या तीन मोड़ है। बहुत ऐसा सड़क है जहाँ पे एक से दो मोड़ होते हैं, ओके। उसके बाद जब इस तरह का दिख जाए ना तो ये दर्शा रहा है कि घाट या नदी का किनारा, मतलब ये देख रहा है आप सचेत हो जाइए कि क्योंकि साइड से है जो सड़क के किनारे है, या तो घाट बनाया गया है या नदी का किनारा है, यानी कि साइड में गए तो इस तरह का फिगर आपका कार के साथ हो जाएगा। इसलिए यह संकेत आपको पहले ही दे देता है कि जो सड़क गया है वो नदी के किनारा या घाट के किनारा से। उसके बाद देखिए ये देखिए द्वि मार्ग प्रारंभ, यानी कि देखिए पहले तो ये सिंगल मार्ग गया और सिंगल मार्ग जाने के बाद बीच में एक, एक मार्ग ये हो गया और एक ही मार्ग ये हो गया, ये है ना, यानी कि दो मार्ग, ये बीच में एक लाइन आ गया, तो इसको हम लोग क्या करेंगे द्वि मार्ग प्रारंभ हो गया। उसके बाद देखिए यहाँ से द्वि मार्ग जा रहा है लाइन वाला और यहाँ जाके लाइन खत्म हो जा रहा है, यानी कि द्वि मार्ग समाप्त हो गया, दोहरा मार्ग है वो समाप्त हो गया, सिंगल मार्ग है, ओके। तो ऐसा ऐसा दिख जाएगा कहीं कहीं पे सड़क ऐसा बनाया गया है। उसके बाद देखिए ये रेल है तो मानव रहित रेल पाथ, मानव रहित रेल पाथ ही इस तरह दिखेगा। लोग कंफ्यूज रहते हैं, रेल रे, रेलवे फाटक इसको समझ लेते हैं, रेलवे फाटक इस तरह के दिखेगा, जो देख लीजिए इमेज के माध्यम से एकदम रेलवे फाटक वाला रेल पार पट इस तरह दिखेंगे जिसमें फाटक बनाया जाता है केवल, लेकिन रेलवे दिया रहेगा तो उसमें क्या रहेगा, मानव रहित, यानी कि जो आदमी जाता है वो रहित रेल पार पथ, या केवल उससे आदमी ही आ जा सकता है, उसमें आप गाड़ी वाहन वगैरह नहीं ले जा सकते हैं। ओके, तो ये आपको स्टेशन के आसपास देखने को मिलेगा और ये रोड पे जो फाटक लगा रहता है वहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ओके, उसके बाद ये, ये देखिए लेन बंद, दो लेन मार्ग पर, यानी कि देखिए एक सीधा जा रहा है और एक जो मार्ग है वहाँ पे एक मार्ग है वो बंद है। तो ये कहने का मतलब दो मार्ग पर एक लेन पे चालू है और दूसरा मार्ग है वो बंद है। तो आपको ये चेतावनी दे रहा है कि आगे से एक मार्ग का ही रास्ता है। ओके, तो इस तरह का आपको चेतावनी देगा, मतलब पहले ही से ही देगा। उसके बाद जब उसके करीब पहुंच जाइएगा ना, तब आपको इस तरह के संकेत देगा कि ये या तो दाहिना बंद है या बायां बंद है, जो कि आपको आदेश दे रहा है। पहले तो आपको चेतावनी दे दिया, चेतावनी देने का मतलब है ये, ये चीज़ आपको दे दिया पहले से ही, एक किलोमीटर डेढ़ किलोमीटर पहले से ही दे देते आ रहा है, पचास पाँच सौ मीटर पहले से ही कि आगे एक, एक लाइन मार्ग है। ओके, लेकिन आपको आदेश, आदेशात्मक है जो आदेश, आदेशात्मक फिगर देगा। ओके, उसके बाद देखते हैं ऊपर तार है, यानी कि देखते होंगे कि ये कभी-कभी ऐसा होता है कि ये जो तैंतीस हज़ार वोल्ट का जो खंभा रहता है वो रोड के क्रॉस, रोड के जो साइड है या ग्यारह हज़ार का जो खंभा है वो क्रॉस किया रहता है रोड के एक पार से दूसरे पार। तो वहाँ पे इस तरह का संकेत जहाँ दिख जाए ना तो ये समझ लीजिएगा कि ऊपर तार है। क्यों ऐसा संकेत दिया जाता है? क्योंकि ड्राइवर को ये, जैसे बहुत सारे ऐसे बस वाले होते हैं जो छतरी पर भी ऊपर छत पे भी क्या होता है कि आदमी को बैठा लेते हैं। तो ये ना कि कोई खड़ा हो के अपना कलाकारी जो चोमू है ऊपर कलाकारी दिखा रहा हो छत के ऊपर खड़ा होकर, तो इसके लिए। ओके, तो ये तो हो गया। उसके बाद अगर चेतावनी संकेत में ये दे देना लाल, पीला और ये हरा, पीला जिसको क्लियर बताइए, जो रेड, पीला और हरा, ये तीनों कमेंट में आप लोग बताइए। इतना मेहनत हम कर रहे हैं तो कुछ मेहनत आप लोग भी कर लीजिए। जो ये तीनों फिगर क्या, जो पीला वाला है वो पीला वाला फिगर खास के जो पीला फिगर है जो बीच वाला है वो क्या मतलब क्या बताना चाहता है, ये क्यों लगाया जाता है। रेड का मतलब तो सब जानता है कि जो रेड में रुकना होता है, हरा में ग्रीन में चलना होता है, लेकिन पीला वाला का क्या मतलब है आप बताइए, कमेंट में बताइए। ओके, तो चलिए अपना जो ये हुआ क्या है, जो फिगर वो, ए, जो टाइप वन था वो भी समाप्त किया, अनिवार्य अथवा आदेशक संकेत, और ये चेतावनी परक संकेत भी समाप्त किए। और अब जो टाइप थ्री बच गया है वो सूचना पर, सूचना परक संकेत, यानी कि आपको सूचना दे रहा है, आगे रेस्टोरेंट है, आगे हॉस्पिटल है, इस टाइप की। तो ये भी आज ही के इसी क्लास में बताए ना, एक क्लास में पूरा यातायात संकेत कंप्लीट। तो चलिए देखते हैं।
क्या है ये यातायात संकेत कंप्लीट। तो ये तो हो गया। पहले तो हम लोग क्या देखे, आदेशात्मक को छोड़ के दो फिगर कौन कौन सा, स्टॉप और गिव वे संकेत को छोड़ के। और उसके बाद चेतावनी परक संकेत, जो कि हर एक फिगर क्या है इस ट्रायंगल आकार यानी कि त्रिभुज आकार में, तीन कोण आकार आकार में रहते हैं। अब अपना आ गया जो लास्ट थर्ड टाइप है। थर्ड टाइप क्या है, क्या है थर्ड टाइप बताइए। इसको हम लोग बोलते हैं सूचना परक संकेत। क्या? सूचना परक संकेत। तो ये क्या है देखते हैं। देखिए, सूचना परक संकेत वाहन चालकों को दिशा, गंतव्य तथा सड़क के किनारे उपलब्ध सुविधाओं आदि के जानकारी प्रदान करता है। वही यानी कि आपको ये बताता है, जैसे देखिए ये जो रोहताक है इस साइड जाएगा, न्यू दिल्ली इस साइड जाएगा, ये सब है ना, इस, इस तरह आपको एरो से बताएगा, यानी कि आपको सूचना दे रहा है। जे आगे जो मान लीजिए आपको कलकत्ता जाना है तो यहाँ पे रोहताक न दे के कोलकाता लिख देता है इधर, इधर मान लीजिए आपको बरौनी लिख देता, इधर आपको मान लीजिए कि कुछ और स्टेट का नाम लिख देता है। जैसे इसमें दे दिया है ना, जो रोहताक के लिए आप इधर जाए और न्यू दिल्ली के लिए इधर जाए, तो सेम इसी तरह मतलब आपको सूचना दे रहा है। उसके बाद ये देखिए यहाँ पे दिशा संकेत, यानी कि इधर क्या है, गुरुगांव की ओर रास्ता गया है। उसके बाद स्थान संकेत, उसके बाद गुरुगांव आ जाइएगा तो इस तरह का बोर्ड दिखेगा कि ये आप गुरुगांव, गुरुगांव में पधार दिए हैं। ओके, उसके बाद देखिए इस तरह का देगा जो अस्पताल है बाईं तरफ दाहिने तरफ, पेट्रोल पंप इस तरफ है, यानी कि आपको सुख सुविधा जो आपको जरूरी है यातायात मतलब यात्रा करते समय वो आपको बताता है। बता रहा है ना, गंतव्य स्थान, सड़क के किनारे उपलब्ध सुविधाओं आदि के बारे में जानकारी देता है। और ये किस आकार में होता है, यह इसका आकार चौकोर यानी कि चार कोने वाले, और ये ब्लू आकार में देख रहे हैं ना, सब ब्लू आकार में ही है। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, सूचनात्मक संकेत, सूचना परक संकेत। तो देखिए आगामी दिशा संकेत, यानी कि पहले आपको बता रहा है कि आपको नाज नजफगढ़ आगे सीधा निकल जाना है, रोहताक इधर जाना है, न्यू दिल्ली इधर जाना है, यानी कि यहाँ भी वो ट्रिक याद आया ना, ब द और ब वाला, यानी कि इधर दाहिना चले जाइएगा तो रोहताक हो जाएगा और इधर चले जाइएगा किधर बायां तो न्यू दिल्ली पहुंच जाइएगा। तो इसी तरह देखिए, नहीं तो इस तरह भी जो इस अगर इस तरह का संकेत न दे के इस तरह का भी संकेत देगा कि नजफगढ़ आप सीधा चले जाइएगा, उसके बाद रोहतक इधर किधर, वही द और ब, दाहिना चले जाइएगा तो रोहतक रोहतक चले जाइएगा, न्यू दिल्ली जाना है तो कहाँ बाएं की तरफ रास्ता से जाना है। ओके, तो यही है। उसके बाद ये आपको सूचना दे रहा है। उसके बाद गोल चक्कर पर दिशा संकेत, जहाँ पे गोल चक्कर का है वहाँ पे आपको दिशा संकेत देगा। जे देखिए इस तरह का गोल चक्कर है तो इस तरह आपको संकेत देगा, दिया है ना, ए, ए, मतलब दाहिना बायां इंक्लाइंड में भी दे दिया है। ओके, तो ये आपको दिशा संकेत दे रहा है। उसके बाद आपको ये भी रहता है कि जब गुरुगांव जा रहे हैं तो मान लीजिए कि ये इधर दाहिना और मुड़ जाइए, ये इधर आपको सी, जाना है, यानी कि गुरुगांव पहुँच जाइएगा। उसके बाद वहाँ गुरुगांव पहुँच जाइएगा तो वहाँ पे बोर्ड लगा रहता है, यहाँ से गुरुगांव चालू हो गया। तो इस मतलब ऐसा संकेत दिख जाए तो आप क्या समझिएगा कि यह स्थान चालू हो गया है गुरुगांव का। उसके बाद देखिए पुनरा पुनराश्वासन, मतलब आपको श्वासन दे रहा है कि आगे जो नजफगढ़ है वो 40 किलोमीटर है, रोहतक है 20 किलोमीटर है और न्यू दिल्ली है जो 10 किलोमीटर है। यानी कि आपको श्वास आश्वासन दे रहा है कि जो आप इतना किलोमीटर के बाद उस गंतव्य स्थान पे मतलब किलोमीटर आपको बता रहा है। और किस आकार में, तो देखिए सूचनात्मक है ना, सूचना दे रहा है आपको। उसके बाद देखिए ये देखिए ये एरो है वही द और ब वाला, यानी कि इधर दाहिना है और इधर बायां है। पेट्रोल पंप दाहिने ओर, यानी कि एरो किस ओर जा रहा है, यानी कि दाहिने ओर जा रहा है। ये जो एरो है ना, दिख रहा है ना दाहिने ओर, यानी कि पेट्रोल पंप है जो रोड के दाहिने तरफ है। अगर वही एरो इस इस साइड रहता, मतलब ये एरो देखिए, ये जो एरो है ये इस साइड न रह के इस साइड रहता तो क्या समझ लेते कि जो ये पेट्रोल पंप है वो बाएं तरफ है। वो जो ट्रिक याद है ना, ट्रिक मत भूलिएगा नहीं तो पूरा गोबर हो जाएगा, मतलब जितना भी बताए है ना वो सब बर्बाद हो जाएगा। उसके बाद देखिए फिर क्या है, देखिए आपको सूचनात्मक दे रहा है, यानी कि देखिए बेड है और प्लस का मतलब कि हॉस्पिटल समझ लीजिएगा कि अस्पताल, और ये एरो किधर दे रहा है तो बाईं ओर, ये है ना ब और ड, यानी कि बाईं ओर, अस्पताल बाईं ओर है। अगर वही इस साइड रहता तो अस्पताल दाईं ओर हो, हो जाता। उसके बाद देखिए केवल आपको ये संकेत दे देना, ये केवल प्लस का, तो समझ लीजिएगा कि प्रा, प्राथमिक चिकित्सा स्थल है। आगे क्या, प्राथमिक चिकित्सा स्थल है। उसके बाद देखिए भोजन स्थल, जब ये दोनों चम्मच इस तरह के एक कांटा वाला के बिन कांटा वाला दिखे ना तो समझ लीजिएगा कि आगे भोजन स्थल है। उसके बाद आप ये सब ये इसमें खूब फंसाते हैं, ये ऐसे इमेज दे देंगे और बोलेंगे कि जे बताइए कि जे ये यहाँ पे एक ऑप्शन में चाय का लिए भी लिखा रहेगा, लेकिन चाय नहीं, यहाँ कप प्लेट समझिएगा ना तो समझ लीजिएगा अल्पाहार, यानी कि हल्का नाश्ता वाला स्थान है आगे। ओके, चाय वाला मत बोल लीजिएगा, वो गलत हो जाता है। कितना एग्जाम में ये मतलब ए, कितना एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन पूछा गया है जिसमें चाय का एक अलग ऑप्शन है और अल्पाहार का अलग ऑप्शन है। तो अल्पाहार यानी कि हल्का नाश्ता का आगे ए, जो रेस्टोरेंट है वो है, ये आपको ए, मतलब सूचना दे रहा है। उसके बाद देखिए इस तरह का केवल देखिए अस्पताल मानिएगा, जब बेड हो और प्लस का चिन्ह हो तो अस्पताल मानिएगा, लेकिन केवल और केवल बेड अगर दिख जाएगा ना तो आप समझ लीजिएगा कि आगे विश्राम स्थल है। क्या है, आगे विश्राम स्थल का आपको सूचना दे रहा है। उसके बाद देखिए ये देखिए इस तरह का रास्ता है और इसके ऊपर रेड क्रॉस मतलब रेड लाइन दे दिया ना, तो आर पार रास्ता नहीं, यानी कि आगे रास्ता नहीं है, आ, आ, मतलब सड़क समाप्त हो रहा है, इस तरह का संकेत आपको सूचना दे रहा है। उसके बाद देखिए ये क्या है, टेलीफोन, यानी कि दूरभाष है, यानी कि सार्वजनिक दूरभाष जैसे होता है ना, अभी तो सबके पास मोबाइल हो गया, लेकिन पहले के ज़माना में आज से 10-15 साल पहले क्या था कि मोबाइल हर एक के पास नहीं था, खास के ड्राइवर लोग के पास भी मोबाइल नहीं था, तो उसको कभी-कभी ज़रूरत पड़ता था कॉल करने के लिए या कुछ करने के लिए, तो इस तरह का आपको चेतावनी परक संकेत दे देता था कि एक किलोमीटर आगे आपको मतलब सार्वजनिक दूरभाष है, वहाँ से आप कॉल कर सकते हैं। उसके बाद अगर देखिए बस स्टॉप है, बस जा रहा है, यानी कि आपको ये भी बताएगा कि यहाँ पे बस स्टॉप है, यानी कि सूचनात्मक आपको सूचना दे रहा है। ओके, उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्या है। देखिए पार्किंग है, देखिए आपको सूचना कैसे दे रहा है, पार्किंग है और पी मतलब पार्किंग समझ लीजिएगा। एरो है जो दाहिने तरफ भी है, दत साइड भी है और बाएँ साइड भी है, यानी कि दोनों ओर पार्किंग स्थल, एरो किस साइड, दोनों साइड दिखा रहा है, इसलिए जो पार्किंग स्थल है वो दोनों साइड हो जाएगा। ओके, उसके बाद देखिए यहाँ पे पार्किंग तो है, लेकिन यहाँ पर केवल और केवल मोटरसाइकिल दिख रहा है, तो इसलिए स्कूटर व जो दो, दो चक्का वाले वाहन दिख रहा है, तो क्या स्कूटर व मोटरसाइकिल हेतु पार्किंग स्थल। ओके, उसके बाद देखिए, इसके बाद यहाँ देखिए जो मोटरसाइकिल है थोड़ा भारी भरकम दिख रहा है, लेकिन साइकिल दिख रहा है कितना सिंपल दिख रहा है, तो साइकिल हेतु पार्किंग स्थल, इस तरह के जब पार्किंग स्थल दिख जाए ना, पी तो सब में पार्किंग तो सभी जगह रहेगा, लेकिन अगर इस तरह के पार्किंग स्थल दिखे तो इसको आप लोग क्या बोलिएगा, साइकिल हेतु पार्किंग स्थल। उसके बाद देखिए टैक्सी, यानी कि देखिए ये टैक्सी अलग से दिख रहा है ना, टैक्सी यानी कि जो कार रहता है ना उसको हम लोग टैक्सी स्टैंड, इस तरह के अगर मतलब फिगर समझ लीजिएगा कि यहाँ पे टैक्सी स्टैंड है, टैक्सी यहीं पे आके रुकेगी। उसके बाद ऑटो रिक्शा, यानी तीन, इसमें चार चक्का है ना, और इसमें देखिए तीन चक्का ही है, ऑटो अलग से ही दिख रहा है ना, तो ऑटो रिक्शा स्टैंड इसको मान लीजिएगा। उसके बाद देखिए ये जैसे अब तो साइकिल रिक्शा क्या बंद होते जा रहा है धीरे धीरे, क्यों बंद हो रहा है, क्योंकि ई रिक्शा आ गया है जो कि इलेक्ट्रिक व्हीकल पे चलता है, इलेक्ट्रिक ई रिक्शा है, तो इसलिए क्या साइकिल रिक्शा है वो धीरे धीरे बंद होते जा रहा है, बंद ही हो गया है मान लीजिए। ओके, तो ई रिक्शा है तो रिक्शा मतलब यहाँ पे आपको ये बताएगा रिक्शा, और ऐसे फिगर दिख जाए तो समझ लीजिएगा कि आगे साइकिल रिक्शा स्टैंड है। ओके, तो ये स्टेशन वगैरह पे आपको ज़्यादा दिखने को मिल जाएगा। ओके, जो लगा रहता है कि यहाँ पे टैक्सी आके रुकेगा, यहाँ पे तीन चक्का वाहन यानी कि ऑटो आके रुकेगा, यहाँ पे ये साइकिल ई रिक्शा आके रुकेगा, सबका अलग अलग बनाया जाता है। उसके बाद देखिए पैदल यात्री यहाँ पे क्या है, और ये सब चकोरे आकार में, या, यानी आपको सूचना दे रहा है, सूचनात्मक जो टाइप थ्री है उसका हम लोग देख रहे हैं, ये भूल ही मत जाइएगा। उसके बाद देखिए पैदल यात्री है जो अंदर जाते हुए दिख रहा है, यानी कि पैदल यात्री सुरंग पथ है। ओके, उसके बाद देखिए ऐसे फिगर दिख जाए रेल वाला और ये सूचनात्मक यानी कि चार कोने वाले में दिखेगा ना, तो आप समझ लीजिएगा कि आगे रेलवे स्टेशन है। ओके, उसके बाद देखिए, उसके बाद आप ये जैसे गैरेज वगैरह का संकेत इस प्रकार देगा, मरम्मत सुविधा यानी कि आगे नट बोल्ट है और गैरेज दिखेगा ना तो समझ लीजिएगा कि आगे मरम्मत सुविधा, जैसे होता है ना कि ये गैरेज का लोग रास्ते में चलते रहते हैं तो क्या होता है कि ये गाड़ी खराब हो जाता है या कुछ हो जाता है, तो ये समझ लीजिएगा कि आगे मरम्मत सुविधा गैरेज वगैरह है। उसके बाद देखिए विपरीत दिशा में बस लेन, यानी कि देखिए सीधा जा रहा है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि इस साइड ना बस लेन होकर, यानी कि इधर कौन सा साइड हो जाएगा, बस साइड, और इधर द साइड, यानी कि बाएं साइड बस साइड ना होकर दाहिना तरफ है, यानी कि विपरीत दिशा में बस लेन है। और उसके बाद देखिए बस लेन, केवल ये फिगर दिख जाएगा ना तो ये समझ लीजिएगा कि आगे केवल और केवल बस लेन है, यानी कि बस का लाइन है ए, इस साइड में। ओके, तो चलिए यहाँ पे अपना यातायात संकेत है वो तीनों समाप्त हुआ। तो तीनों समाप्त हुआ, कौन कौन सा था, तो अनिवार्य अथवा आदेशक संकेत, चेतावनी परक संकेत, सूचना परक संकेत, तो ये सब तो समाप्त हुआ, तीनों देख लिया। अनिवार्य अथवा आदेशक संकेत जिसमें आपको अनिवार्य आदेश दे रहा है या अनिवार्य वो काम करना ही है। चेतावनी परक संकेत मतलब आपको चेतावनी दे रहा है कि आप सचेत हो जाए। और सूचनात्मक मतलब सूचना दे रहा है, आगे स्टूडेंट है, होटल है, ये सब आपको सूचना देने का काम कर रहा है। तो आज का ये पूरा वीडियो में हम लोग क्या किए हैं, तो जो जितना भी यातायात संकेत था वो पूरा क्या किए हैं, द एंड किए हैं। इससे बाहर आपको कोई भी एग्जाम हो, चाहे कोई भी एग्जाम हो, रिटन एग्जाम हो, इंटरव्यू हो या कुछ भी हो, इससे बाहर यातायात संकेत से आपको कुछ नहीं पूछेगा। ओके, तो और ये वीडियो उन लोगों के लिए भी अति आवश्यक है जो ड्राइविंग करते हैं, जिनको जिनको कोई एग्जाम भी नहीं देना है, लेकिन एज ए ड्राइवर है, तो ड्राइवर है तो ये सब जितना संकेत है तो उनके लिए अति आवश्यक है ना, तो उनके लिए भी हेल्पफुल रहेगा। ओके, तो अगर ये पूरा क्लास अच्छा लगा है तो क्या करना है, वीडियो को लाइक कर देना है, दोस्तों के बीच शेयर करना है। अगर नए हमारे चैनल पे जुड़े हैं तो क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो ऐसे ही वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।